बच्चों, हमने अपने क्रियाकलाप में इन तीन मिश्रणों को 15 मिनट के लिए स्थिर अवस्था में छोड़ दिया था। तो आइए 15 मिनट के बाद हम अपने क्रियाकलाप को आगे बढ़ाते हैं। इसके लिए हमें कुछ अतिरिक्त सामग्रियों की आवश्यकता होगी, जो कि हैं चाड़ी, स्टैंड, एक अन्य पात्र और छन्ना पत्र। हमें इन मिश्रणों को छन्ना पत्र की सहायता से छानना है और देखना है कि क्या छन्ना पत्र में कुछ अवयवी कण शेष रह जाते हैं। चलिए छन्ना पत्र को उपयोग किस प्रकार करना है इसे देख लें। छन्ना पत्रक को आपको इस प्रकार से एक बार मोड़ना होगा, पुनः इसे मोड़ लीजिए और फिर इस प्रकार एक शंक्वाकार आकृति बनाकर हम इसे चाड़ी में इस प्रकार से सेट कर देते हैं। तो बच्चों, हमारा छन्ना पत्रक तैयार है और सबसे पहले हम बीकर क, जिसमें हमने नमक का मिश्रण बनाया हुआ था, इसको हम छान कर देखते हैं। इसके लिए इस प्रकार से कांच की छड़ को हमने सेट किया हुआ है और अब हम धीरे-धीरे इस कांच की छड़ की सहायता से अपने मिश्रण को छानने का प्रयास करते हैं। धीरे-धीरे आपको इस मिश्रण को पात्र में डालना होगा। तो बच्चों, हमने बीकर क के मिश्रण को छान लिया है। देखते हैं छन्ना पत्रक में क्या हमें कोई अवयवी कण दिखाई देते हैं। ये देखिए, हमें छन्ना पत्रक में कोई भी अवशेष कण दिखाई नहीं दे रहे हैं। चलिए यही प्रक्रिया अब हम बीकर ख के साथ अपनाते हैं और बीकर ख के लिए हमें पुनः, जिसमें हमने दूध का मिश्रण बनाया हुआ था, पुनः छन्ना पत्रक तैयार करना होगा। वही प्रक्रिया से हम छन्ना पत्रक अपना तैयार करेंगे। बीकर ख, जिसमें हमने दूध का मिश्रण बनाया था, इसे छानना होगा। इसे छानने की प्रक्रिया भी हम बिल्कुल बीकर क की तरह ही करेंगे। कांच की छड़। बच्चों, आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमें छन्ना पत्रक अलग-अलग इस्तेमाल करने हैं। इसे भी छानने की प्रक्रिया शुरू करते हैं।
तो बीकर ख के मिश्रण को भी हमने छान लिया है। आइए छन्ना पत्रक को चेक कर लेते हैं। हमारे छन्ना पत्रक में कोई अवशेष कण तो नहीं रह गए हैं? देखिए, छन्ना पत्रक में कोई भी अवशेष के कण नहीं है। बीकर ग के मिश्रण को छानने के लिए हम पहले इस पात्र को फिर से खाली कर लेते हैं। तो बच्चों, अब हम बीकर ग के मिश्रण को छान लेते हैं। देखिए, इस मिश्रण के कण तली में बैठे हुए हैं, इसलिए इसे छानने के लिए हम थोड़ा सा इस तरह से कणों को वितरित कर लेते हैं और फिर छानने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं। तो बच्चों, छन्ना पत्रक को चाड़ी से अलग कर लीजिए और हम देख सकते हैं कि छन्ना पत्रक में ये देखिए हमें अवशेष के कण दिखाई दे रहे हैं। तो बच्चों, इस प्रकार बीकर क, जिसमें हमने नमक का मिश्रण लिया था, उसको छानने पर हमें छन्ना पत्रक में कोई भी अवशेष के कण प्राप्त नहीं हुए, ना ही उसकी तली में कोई कण बैठे थे, परंतु हमें उसमें प्रकाश का पथ भी दिखाई नहीं दे रहा था। ऐसा इसलिए क्योंकि उसमें मिलने वाले मिश्रण में नमक में जो हमने मिलाया था, उसके सारे कण समान रूप से उसमें वितरित हो गए थे। ऐसे मिश्रण को हम विलयन कहते हैं। बीकर ख, जिसमें हमने दूध का मिश्रण लिया था, जब दूध को हम, दूध के मिश्रण को हमने छाना तो हमें उसमें कोई भी अवशेष के कण छन्ना पत्रक में दिखाई नहीं दिए और ना ही कोई कण तली में बैठा हुआ था, परंतु फिर भी उसमें हमें प्रकाश का सकरा पथ दिखाई दिया था। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारे पास जो उसमें अवयवी कण थे वो बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, जो कि आंखों से देखे नहीं जा सकते। ऐसे मिश्रण को हम कहते हैं कोलाइड। बीकर ग, जिसमें हमने चौक पाउडर मिलाया था, उस मिश्रण में हमें अवयवी कण दिखाई भी दिए और साथ ही हमें छन्ना पत्रक में भी वो प्राप्त हुए थे। प्रकाश का पथ भी हमें उसमें फैला हुआ दिखाई दिया था। इस प्रकार के मिश्रण को हम निलंबन कहते हैं। तो बच्चों, समांगी मिश्रण जो होता है उसे हम विलयन कहते हैं और जो विषमांगी मिश्रण होते हैं वो कोलाइड और निलंबन कहलाते हैं।